Purani gmail id को kaise delete karen, how to delete email ID old and old gmail ID को kaise delete karen परमानेंट के लिए आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्स में जानकारी देने वाला हूँ। फ्रेंड होता क्या है, कई सारे भाई लोग ऐसे हैं, एक्चुअली में क्या है गाइस, यहाँ से gmail id बना रखे हैं और वो भी गाइस यहाँ पे old gmail id हो चुकी है और आप लोग चाहते हो उसे डिलीट करना ताकि दोस्तों वो gmail id किसी को पता ही ना चले, वो लॉगिन ही ना हो। क्योंकि बेसिक सी बात है, जब आप लोग डिलीट करोगे तो उसका मतलब एक ही है, आपको वो gmail id नहीं चाहिए। या फिर ऐसा हो सकता है काफ़ी बार कि वो gmail id मतलब गाइस यहाँ पे किसी दूसरे भी डिवाइस में लॉगिन है, तो ऐसी स्थिति में आप लोग चाहें तो उसको डिलीट करना हमेशा के लिए, तो उसके लिए ध्यान से समझना, स्टेप बाय स्टेप ट्रिक को फॉलो करना है। आपको एक एप्लीकेशन ओपन करना है जो कि ये वाला ईमेल एप्लीकेशन से आपको ओपन करना है। जैसे जीमेल एप्लीकेशन ओपन करोगे, यहाँ से उसी gmail id को सिलेक्ट कर लेना है जिसे आप लोग डिलीट करना चाहते हो। Then आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, नीचे की साइड में आना है, सेटिंग्स में चले आना है। सेटिंग में आने के बाद में अब फ्रेंड आपके फ़ोन में जितने भी gmail id होंगी वो आ जाएंगी, तो आपको यहाँ पे अपनी उसी पुरानी gmail id को यहाँ से सिलेक्ट करना है जिसे आप लोग डिलीट करना चाहते हो। तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया है। मैनेज your account वाले ऑप्शंस पे जाना है। मैनेज your google account वाले ऑप्शंस पे जाने के बाद में आपके सामने फ्रेंड इस प्रकार से एक नया इंटरफेस आएगा जो कि आप लोग देख सकते हो। फिर आपको क्या करना है, डाटा एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। Then आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ से भी एक चीज़ हमेशा याद रखना है, जो gmail id आप लोग डिलीट करने जा रहे हो परमानेंट के लिए, फ्रेंड गाइस यहाँ पे उसमें जो भी नंबर सेव होंगे वो भी डिलीट हो जाएंगे। जो उसकी गाइस यहाँ पे gmail id में फ़ोटो वीडियो जो भी होंगे वो भी डिलीट हो जाएंगे। अगर आपके जीमेल यूट्यूब अकाउंट आपका डिलीट हो जाएगा अगर आप लोग gmail id को डिलीट करोगे परमानेंट के लिए। और आपको यहाँ से उसी gmail id को सिलेक्ट करना है, ठीक है। और मैं फ्रेंड क्या कर रखा हूँ, मैं उसी gmail id को ऑलरेडी सिलेक्ट कर रखा हूँ। यहाँ से इधर आना है नीचे की साइड में। नीचे की साइड में आने के बाद में आपको कई सारे ऑप्शंस अवेलेबल मिल जाएंगे। सबसे नीचे आना है और यहाँ पे लिखा हुआ है डिलीट your google account. आप गूगल अकाउंट का मतलब क्या होता है आपको बताते चलें। gmail ID, email, Google account, Gmail account, ये सब चीज़ एक ही होता है। तो आपको इसके ऊपर एक बार दबाना है। आपके सामने फ्रेंड एक नया इंटरफेस आएगा जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। इस चीज़ को वेरीफाई कर लेना। ये वेरीफाई जैसे ही आपका सक्सेसफुली होता है then आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यदि आप लोग चाहें तो जो आपका डेटा है वो डिलीट ना हो तो उसके लिए आप लोग यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो, बैकअप भी ले सकते हो, ठीक है। और उसके बाद में नीचे की साइड में आना है।
और आपको यहाँ पे दो ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, दोनों को सिलेक्ट करना है। ऑप्शन सिलेक्ट करने के बाद में आपको गाइस यहाँ से डिलीट अकाउंट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। डिलीट अकाउंट वाले ऑप्शंस पे दबाने के बाद में फ्रेंड आपका जो अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा परमानेंट के लिए। यस, जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैं इसी ईमेल अकाउंट को सिलेक्ट कर रखा हूँ, तो यहाँ से मैं इसको डिलीट वाले ऑप्शंस पे क्लिक किया तो ये फ्रेंड गाइस यहाँ से हमारा अकाउंट है परमानेंट के लिए गाइस यहाँ से डिलीट हो चुका है, ठीक है। और जैसा कि फ्रेंड आप लोग देख सकते हो हमारा अकाउंट है परमानेंट के लिए डिलीट हो चुका है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग पुरानी gmail id को डिलीट कर पाओगे ईजिली, बहुत ही आसानी से। और आप लोग मेरी बात को अच्छे से समझ गए हो। यदि आपको वीडियो हमारा पसंद आया हो, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना है। और एक चीज़ आपको हमेशा याद रखना है, उस gmail id को 30 दिनों के अंदर आपको लॉगिन नहीं करना है, ठीक है। अगर आप लोग लॉगिन करोगे तो वो वापस आ जाएगी, 30 दिनों के बाद में गाइस परमानेंट के लिए डिलीट हो जाएगी, ठीक है। सो that मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.